नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही पुरानी रेसिपी जो दादी और नानी के ज़माने में इसको बनाया जाता था। ये है महुआ के गुलगुले और इसको बनाना बहुत इजी होता है। ये देखिए मैंने महुआ ले लिया है। इसको क्या करेंगे, धो के तीन से चार पानी अच्छे से रगड़ रगड़ के धो लेंगे जब तक इसमें की सारी धूल मिट्टी निकल ना जाए। ये महुआ का जो पेड़ होता है उसी का फूल होता है और वो ज़मीन पे जब गिरता है तब इसको हम बीन के इकट्ठा करके और सुखा के अच्छे से स्टोर कर लेते हैं। अब जब ज़रूरत होती है तब अलग अलग तरीके से इसका यूज़ किया जाता है। तो इसकी कई रेसिपी बनती हैं, तो आज हम इसका पुआ बनाएंगे। ये देखिए अच्छे से धो के ले लिया, इसको ढक के हम एक घंटे के लिए छोड़ देंगे और एक घंटे बाद मिलती हूँ। एक घंटे के बाद देखिए ये बिल्कुल फूल के रेडी हो गया है। अगर इसमें हम ज़्यादा पानी डालेंगे तो इसमें मिठास जो होती है ना, इसकी पानी के साथ बह जाती है, तो इसलिए पानी हम बिल्कुल नहीं डालेंगे, ऐसे धो के और रख देंगे। इससे हमें गुड़ और चीनी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको सिलबट्टे पे, पहले सिलबट्टे पीसा जाता था, अब मिक्सर में हम इसको पीस के तैयार कर लेंगे। और साथ में इसमें हम इसको हमको पुआ बनाना है, इसलिए हम इसमें दो से तीन चम्मच आटा डालेंगे ज़रूरत के हिसाब से। अगर ज़्यादा डो है उसका तो और ज़्यादा आटा डालेंगे। साथ में इसमें दूध डालते हुए एक हम पुए का घोल तैयार कर लेंगे। ये देखिए गैस पे मैंने कढ़ाई को रख दिया, तेल डाल दिया है। चलिए पुआ को हम छान लेते हैं, उसमें डाल देते हैं। ये देखिए सारा पुआ हम इसमें डाल देंगे और एक तरफ सिकने देंगे। तीन से चार मिनट एक तरफ धीमी आंच पर सिक जाएगा, उसके बाद हम पलट देंगे और पलटने के बाद फिर दूसरी तरफ अच्छे से पकने तक हम सेक लेंगे। सेकने के बाद तब हम इसको निकाल लेंगे। तेज़ आंच पे नहीं सेकेंगे, नहीं तो ये अंदर तक कुक नहीं होगा और ऊपर से जल जाएगा, तो इसलिए हम धीमी आंच पे ही सेकेंगे। बहुत ज़्यादा धीमी ना रहे ना बहुत ज़्यादा तेज़ रहे, बीच वाली आंच पे हम इसको सेक लेंगे। देखिए सारा इसी तरह मैं डाल के सेक ले रही हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे प्लीज़ नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो थोड़ी सी भी आपको हेल्पफुल लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। और ये रेसिपी अगर आपको ट्राई करने का मौका मिल रहा है तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इसका पराठा भी बनता है तो उस तरह पराठे की तरह डो बनाते हैं।